ओम श्री वेंकटेशाय नमः। मैं professor S V S S Narayana Raju YouTube channel में आप सबका मैं स्वागत करता हूँ। आज संत श्री गोस्वामी Tulasidas जी द्वारा विरचित Vinay Patrika से और एक पद की व्याख्या अब मैं करने जा रहा हूँ। इस पद में गोस्वामी Tulasidas जी अपनी जिह्वा को प्रभु श्री राम जी का स्मरण करने के लिए प्रेरित कर रहे हैं। कैसे प्रेरित कर रहे हैं? सबसे पहले गोस्वामी Tulasidas जी के शब्दों में पद देखेंगे, पद के साथ साथ पद की व्याख्या भी देखेंगे। राम जप जीह जानि प्रीति सों प्रतीति मानि, रामनाम जपे जैहै जिय को जरनि, रामनाम सो रहनि, रामनाम की कहनि, कुटिल-कलि-मल-सोक-संकट हरनि, रामनाम को प्रभाउ पूजियति गनराउ, कियो न दुराव कहि आपनि करनी, भव-सागर को सेतु कासी हूँ सुगति हेतु, जपत सादर संभ सहित घरनी, बाल्मीकि व्याध है अगाध-अपराध-निधि, मरा मरा जपे पूजे मुनि अमरनी, रोक्यो बिंध्यो सोक्यो सिंध गट जहु नाम बल, हाय हार्यो ही खारो भयो भूसुर डरनी, नाम-महिमा अपार सेष सुख बार बार, मति-अनुसार बुध बेदहु बरनी, नाम रति कामधेनु तुलसी को काम तरु, राम नाम है विमोह तिमिर तरनी। अब इस पद में कठिन शब्द आदि देखेंगे। जय हैं अर्थात जाएगी, गणरावु अर्थात गणेश जी, सुगति हेतु मोक्ष प्राप्त करने के लिए, घरनी पत्नी अर्थात यहाँ पार्वती है, अमरनी देवतागण, और विंध्या यहाँ देखिए विंध्याचल नामक पर्वत, गट जाहूं अर्थात अगस्त्य मुनि, नाम बल राम के नाम पर बल, भूसुर डरनी अर्थात भूदेव के डर से या ब्राह्मण के डर से। नाम रति, राम के नाम से प्रेम। विमोह तिमिर तरनी, अर्थात मोह के अंधकार का नाश करने वाले सूर्य। अब इस पद की व्याख्या देखेंगे। राम जप जीह जानि प्रीति सो प्रतीति मानि, राम नाम जपे जय हैं जी को जरनी, राम नाम सो रहनी राम नाम की कहनी, कुटिल कलि मल शोक संकट हरनी। अब देखिए कवि बता रहे हैं, यहाँ Tulasidas जी अपनी जिह्वा को संबोधित करते हुए कह रहा है कि हे जीव, प्रभु श्री रामचंद्र जी के नाम का जप करो। हे जीव, तू पूरे प्रेम और विश्वास के साथ प्रभु श्री सीतारामचंद्र जी के नाम का स्मरण कर, क्योंकि राम नाम का स्मरण करने से ही हृदय की सारी जलन अपने आप शांत हो सकेगी। यहाँ कवि Tulasidas जी का कहने का आशय है कि संसार के विभिन्न पाप कृत्यों के कारण हृदय में जो व्याकुलता और व्यग्रता उत्पन्न हो जाती है, प्रभु का स्मरण करने से वह सब समाप्त हो जाती है। हे जीव, राम नाम की मर्यादा के अनुसार आचरण कर और श्री राम के नाम का बखान कर, क्योंकि इस विकराल कलयुग के पापों, दुखों और संकटों का हरण करने वाला यही श्री राम का नाम है। राम नाम को प्रभावु पूजियति गणरावु, कियो न दुराव कहीं आपन करनी, भव सागर को सेतु काशी हूँ सुगति हेतु, जपत सादर संब सहित घरनी। हे जीव, इस राम नाम के प्रभाव के कारण गणेश जी की पूजा की जाती है। अर्थात किसी भी शुभ कार्य को करने से पूर्व गणेश जी की स्तुति की जाती है। गणेश जी ने अपनी सारी करनी का वर्णन कर दिया है और कोई भी छिपा नहीं किया है। यही राम का नाम इस संसार रूपी समुंदर को पार करने के लिए पुल के समान है। स्वयं भगवान शिव अपनी पत्नी पार्वती सहित काशी में आदर सहित इस राम नाम का स्मरण करते हैं, जिससे कि उन्हें मोक्ष प्राप्त कर सकें।
वाल्मीकि ब्याध हैं अगाध अपराध निधि, मरा मरा जपे पूजे मुनि अमरनि। रोक्यो बिंध्य सोक्यो सिंध गटजहु नाम बल हायो हिय, खारो भयो भूसुर डरनी। श्री राम के नाम का प्रभाव एक अन्य उदाहरण से भी स्पष्ट है। हम सब जानते हैं वाल्मीकि असंख्य पापों का भंडार घोर व्यवसाय से व्याध था, किंतु वो राम का उल्टा नाम लेकर अर्थात मरा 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 कहते कहते ही प्रभु की कृपा का पात्र बन गया। और इसी राम नाम के कारण वाल्मीकि जी को इतना गौरवपूर्ण पद प्राप्त हो सका कि मुनि और देवता भी आज उनकी स्तुति करते हैं। इसी प्रकार अगस्त्य मुनि ने प्रभु श्री राम जी के नाम के बल पर विंध्याचल पर्वत के अपरिमित विस्तार को रोक लिया था और सारे सागर को पल में सोख लिया था। कदाचित इसी कारण समुद्र उसी ब्राह्मण अर्थात अगस्त्य मुनि के इस प्रताप से डर गया। यहाँ ब्राह्मण जाति नहीं है, मैं बार बार कहता हूँ, ब्राह्मण जाति नहीं है, पेशा है। जो इस युग मतलब अर्थात जो समाज हित के लिए जो पुरोहिताई करता है, यज्ञ आदि करता है, वही ब्राह्मण है। यहाँ अगस्त्य मुनि ने अगस्त्य मुनि के इस प्रताप से डर गया और उसका पानी कारा हो गया। नाम महिमा अपार शेष सुख बार बार, मति अनुसार बुध बेदहु बरनी। नाम रति कामधेनु तुलसी को काम तरु, राम नाम है विमोह तिमिर तरनी। श्री राम के नाम की महिमा अत्यंत अपार एवं अनुपम है। और शेषनाग मुनि शुकदेव के अतिरिक्त ज्ञानियों ने और वेदों ने अपने अपने मतानुसार इस महिमा का बार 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 वर्णन किया है। यहाँ गोस्वामी Tulasidas जी के हृदय में प्रभु श्री राम जी के प्रति प्रेम कामधेनु और कल्पवृक्ष की तरह मनोरथ पूरा करने वाला है। मोह रूपी अंधकार को दूर करने के लिए प्रभु श्री सीतारामचंद्र जी चंद्र स्वामी जी का नाम सूर्य के समान है। अर्थात जिस प्रकार सूर्य के समक्ष अंधकार नहीं ठहर पाता, उसी प्रकार प्रभु श्री राम जी के नाम के आगे मोह जनित अज्ञात भी नहीं ठहर सकता है। इस पद की विशेषताएं अब देखेंगे। इसमें अगस्त्य मुनि द्वारा विंध्याचल का विस्तार रोकना कहा जाता है कि विंध्याचल बहुत ऊंचा पर्वत था और वह इतना अधिक ऊंचा था कि सूर्य के ताप से उसके वृक्ष जलने लगे। इससे क्रुद्ध होकर विंध्याचल ने अपना अपरिमित विस्तार करना प्रारंभ कर दिया, जिसे देखकर देवतागण घबरा उठे और उन्होंने जाकर अगस्त्य मुनि से अपना दुखड़ा रोया। तब क्या कहा जाता है कि विंध्याचल को पार करके तपस्या करने के लिए जाने वाले विंध्याचल जाते समय विंध्याचल ने जब उनको प्रणाम किया तो अगस्त्य मुनि ने उसके मस्तक पर हाथ रखते हुए कहा था कि जब तक मैं लौट कर ना आऊं तब तक तुम ऐसे ही रहना। यह कहकर गए अगस्त्य मुनि लौटकर नहीं आए, जिससे विंध्याचल का विस्तार होना रुक गया था। और आगे देखिए, जा जरन में चपलातयोशक चपलातिशयोक्ति अलंकार है। भवसागर विमोह तिमिर में रूपक अलंकार है। मरा मरा बार बार में पुनरुक्ति प्रकाश अलंकार है। जय श्रीमन नारायण।